हाई गाईज एन वेल्कम बैक तो माई चानल तो फ्रेंड आज मैं आपको बताऊंगी कॉफी फेस पैक जो कि आपके चेहरे पे जमी हुई धूल, मिट्टी, कालपन, संटन हटाएगा और चेहरे को देगा पालर जैसा फेयर, ग्लोइंग एंड यंग लूप अगर आपके पास टाइम नहीं है पालर जाने का और आप चाते हैं इंस्टेंट ग्लोइंग फेस पैक जो कि आपको 5-10 मिनिट में आपको इंस्टेंट ग्लोइंग आपको स्किन दे और जितनी भी चेज़े मैं इसमें यूज की है, कॉफी फेस पैक में वो हर किसी के किचन मे अवैलबल होती है, तो फेंट वीडियो स्टार्ट करने से पहले, मैं गीववे स्टार्ट कर रहे हूँ, तो जो जो गीववे में पार्टिस्पेट करना चाहते हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, और लिखे, हैस्टेग सोनी वर्ड, हैस्टेग गीववे, आप चाहें तो अपने फ्रेंड फैमली को भी इनवाइट कर सकते हैं इस गीववे में तो फ्रेंड जल्दि से स्टार्ट करते हैं कि हम कॉफी फेशल कैसे कर सकते हैं कॉफी फेस मेंड़ पैक वो जो आपको इंस्तेंट ग्लोइंग लुक देगा यह काफी बड़ा डबबा है, अगर आप एक से दो रुपे का जो पैकिट आता है आप उससे भी कर सकते हैं, वो एक टाइम के लिए काफी होगा, तो हमें लेना है वन टी स्पुन काफी पाउडर, हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा राइस फार यानि की चावल काटा, चावल क पाटा भी हमारे स्कीन को वाइट्ट, राइटें अन राइटेंड करता है और चहरे से दूल, मिट्टी, गंध – कालापन not to be Katuag दालेंगे एक चमच बेशन बेशन भी हमारे चहरे को काला पन हटाता है और बहुत ही ज्यादा गोरा निकरा बेदाग बनाता है यह तरह से मिनी फेशल है अगर आपके पास टाइम नहीं है फेशल बहार करवाने का या मेरे फेशल ऐसे हैं एक जो बहुत सारे टाइम लेते है तो यह आप इसे एक ही स्टेप में फेशल कर सकते हैं अब सारी चीजों का मच्चे से मिक्स कर देंगे फेशन हम इसमें डालेंगे हाफ टीस्पून हनी आप देख रहे हैं जो मैं हनी ले रही हूँ यह और गानिक है रो है और अन फिल्टर है यह हनी बहुत ही अच्छा होत अच्छी ही क्वालिटी का ले और लास्ट में डालेंगे वन टेबल स्पून दही आप चाहे तो भार की दही ले या घर की दही और अच्छे से अप साई चीजों को मिक्स कर देंगे आप देख सकते हैं इसकी सिस्टेंसी तो चलिए मैं अपको अपने फेस पेक देख सकते हैं और मेरे फेस पर बिल्गा आप अपना फेस वाष चरके आई हूं बहुत जेंटली जैसे कि आप नॉमल जो है कोई फेस पैक लगाते हैं तो अच्छे से अपने फेस पर हम लगा आपके पास टाइम नहीं है तो आप यह पांच मिनट में घर पर ट्राय कर सकते हैं यह भी आपको बहुत ही अच्छा एक इंस्टेंट ग्लोईंग लुक देगा तो इसे में अच्छे से अपने पेस्ट पे लगाएंगे अच्छी से लगा लिया है अपने नेक पर हैंड्स पर भी लगा सकते हैं जा भी आपको संटन है काला पन है वहाई आप लगा सकते हैं और इसे अच्छे से आप बिल्कुल जेंटली आपको जब यह हलके से सूख जाए सूखना स्टार्ट हो अपको अपना फेस बहुत जादा जो है ड्राइ लगेगा किचा लगेगा जब यह सूखना स्टार्ट हो जाए तो बिल्कुल हलके हलके हाथों से आपको यह मसाज करनी है अगर आपको मसाज करते में प्राब्लम होती है तो आप अपना हाथ हलके से गीला कर लें अलोवीरा जल से नॉमल पानी से ही और अच्छ तो फेंड 의 5 oíficने रहे है और जब ही अच्छे से सूख जाए फिर में इसे वाश करने का उन तो चली हम इसके पेस्पैक के सूखने का बूड तो फेंड तो ये फेज Wanna अच्छे से सूख चुका है तो मैं संब भी वाश करने हो तो फेंड से धूल मिटी गंध की और जितना भी काला पन है संटैन उसे हटाएगा और आपको देगा इंस्टेंट पालर जैसे ग्लो फेर स्किन तो आपको आपको आज का फेशल पसंदाया होगा पसंदाया तो इस वीडियो को लाइक करना शेयर करना आपको मिलते रहें तो मैं आपसे मिलती हूँ किसी नए होम रेमेडी नए DIY और नए किसी स्किन केर वीडियो के साथ इल रण बाबाई एंस्टे हल्दी स्टे ब्यूटिफुल बाई